Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने वाले हैं mava peda. कढ़ाई में हम खोया ले लेंगे। खोया को मैंने 200 ग्राम जितना लिया है। कई जगह पे खोया को मावा भी बोला जाता है। खोया को अच्छे से हमें हिलाते रहना है। खोया में मैं एक चम्मच जितना दूध डाल दूँगी, जिससे कि हमारा खोया अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। हमें खोया को कंटिन्यूस हिलाते रहना है जब तक कि उसका टेक्सचर और कलर चेंज ना हो जाए। खोया का कलर चेंज होने में पाँच से सात मिनट जितना टाइम लगता है। मेरे पास खोया 200 ग्राम जितना है, इसलिए पाँच से सात मिनट लगेंगे। आपका खोया अगर ज़्यादा होगा तो आपको ज़्यादा टाइम लगेगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि खोया का थोड़ा थोड़ा टेक्सचर चेंज होने लगा है। अब यहाँ पे खोया का टेक्सचर और कलर चेंज हो गया है। अब हम खोया को एक प्लेट में निकाल लेंगे और प्लेट में स्प्रेड कर देंगे, जिससे हमारा खोया जल्दी से ठंडा हो जाए। जब हमारा खोया थोड़ा सा ठंडा हो जाए, तब हम उसमें थ्री फोर कप जितनी पीसी हुई चीनी डाल देंगे और थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे। खोया और पिसी हुई चीनी को अच्छे से मिला लेंगे और इसका एक अच्छा सा सॉफ्ट डो बना देंगे। अब हम उसमें से छोटे छोटे पेंडे बनाना स्टार्ट कर देंगे। अब यहाँ पे हम हाथों में छोटा सा पेड़ा ले लेंगे और उसको राउंड शेप दे देंगे।
यहाँ पे मैंने दो स्टार शेप के पेंडे बनाए हैं। इसके लिए हम चाकू से इस तरह से स्टार जैसा शेप बना लेंगे और बीच में एक pista रख देंगे। से आप चाहो तो सारे पेंडे बना सकते हो। अब मैं आपको दूसरी भी रीत सिखा दूंगी जो एकदम इजी है। हम पेंडे को राउंड शेप दे देंगे और इसमें एक बीच में एक pista रख देंगे। तो आप चाहो तो इस तरह से सिंपल सा भी पेंडा बना सकते हो। दोनों स्टाइल से पेंडे बनाए हैं। आपको कौन से स्टाइल से पसंद आए वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बोलना। आपको आज की recipe पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।